Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपके June 2023 के exam form के बारे में, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो June 2023 का exam form है वो क्यों रिलीज़ नहीं किया गया अभी तक, और मैं आपको ऐसे दो बड़े रीजंस बताऊंगा जिसकी वजह से आपका June 2023 का exam form अभी तक रिलीज़ नहीं किया गया है। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो रही है IGNOU को लेकर या फिर अपने रिज़ल्ट को लेकर या असाइनमेंट्स को लेकर, तो आप कैसे मुझे कॉल कर सकते हो।
तो उसके लिए सबसे पहले आपको ये ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। इस ऐप का नाम है कॉल मी फोर ऐप। आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना पड़ेगा IGNOU buddy, जो मेरे चैनल का नाम है। इस चैनल का नाम आप टाइप करोगे तो सबसे पहला जो नाम आपको मिलेगा ये IGNOU buddy का लोगो भी है और भरत के नाम से आपको यहाँ पर एक पेज मिलेगा। इस पेज पर आपको क्लिक करना है और फिर उसके बाद आप अपने वॉलेट में कुछ मनी ऐड करके मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हो। सो ये एक तरीका है आपको आ, मुझे कॉल करने का। अगर आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होती है अपने असाइनमेंट से रिलेटेड, रिवैल्यूएशन से रिलेटेड या फिर आपकी मार्कशीट से रिलेटेड, तो आप मुझे यहाँ पर कॉल करके पूछ सकते हो।
तो देखिए, पहले तो बात कर लेते हैं नॉर्मली आपका जो exam form है वो IGNOU में कब से रिलीज़ किया जाता है। तो नॉर्मली अगर देखा जाए June 2022 का देखें या फिर दिसंबर 2022 का देखें तो आपका जो exam form है वो ढाई से दो महीने पहले आपके एग्ज़ाम होने के स्टार्ट कर दिया जाता है, और एग्ज़ाम शुरू होने के 25 से 20 दिन पहले आपका exam form को क्लोज़ कर दिया जाता है। और कुछ स्टूडेंट्स का अगर exam form रह जाता है उसके बाद भी, तो वो लेट फीस देकर अपना exam form भर सकते हैं। सो, अब बात कर लेते हैं कि आपका जो June 2023 का exam form है उसके क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से अभी तक आपका exam form release नहीं किया गया। तो देखिए, पहला तो ये सबसे बड़ा कारण है कि आपका जो दिसंबर 2022 का जो रिज़ल्ट है वो 90% रिलीज़ हो चुका है, यानी कि 90% स्टूडेंट्स का पूरा रिज़ल्ट आ चुका है। लेकिन अभी भी 10% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है, और जो स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट आ गया है उन्होंने रीवैल्यूएशन के लिए भी अप्लाई किया हुआ है, तो उनका रीवैल्यूएशन का रिज़ल्ट भी अभी तक नहीं आया है। तो उस कारण से अभी तक उन, उन स्टूडेंट्स को जो रीवैल्यूएशन में पास नहीं हो पाएंगे या फिर रीवैल्यूएशन में भी उनकी अगर मान लीजिए बैक आती है तो उनको June 2023 का एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो उस कारण से भी आपका ये exam form लेट किया जा रहा है। तो ये था पहला बड़ा रीज़न जिसकी वजह से आपका June 2023 का जो exam form है वो लेट किया जा रहा है। और दूसरे रीज़न की बात करूं मैं तो दूसरा रीज़न ये है कि आपको जैसा कि पता है कि आपके June 2023 के असाइनमेंट्स को सबमिट करना अभी रिसेंटली स्टार्ट किया गया है IGNOU की तरफ से।
तो जो स्टूडेंट्स को अपना जून 2023 का असाइनमेंट्स को सबमिट करवाना होगा, वो स्टूडेंट्स को पहले अपना असाइनमेंट सबमिट करवाना होगा, उसके बाद से ही वो अपना exam form भर सकते हैं। क्योंकि जब आप exam form भरते हो तो वहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आपने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर दिया है या नहीं। तो ये मैंडेटरी है कि आप पहले अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करें, देन उसके बाद आप अपने exam form को भरें। तो ये दो बड़े रीज़न हैं जिसकी वजह से आपका जून 2023 का exam form अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ है। तो जो स्टूडेंट्स असाइनमेंट सबमिट करेंगे ही नहीं, क्योंकि अभी हाल ही में काफ़ी ऐसे क्वेश्चन पेपर हैं असाइनमेंट्स के जो IGNOU की तरफ से अपडेट ही नहीं किए गए अभी तक वेबसाइट पर। तो जो स्टूडेंट्स अभी अपना क्वेश्चन पेपर ही नहीं आया जिनका, वो अपना असाइनमेंट्स कैसे बनाएंगे, और जब वो असाइनमेंट्स बन, बन ही नहीं पाएगा तो वो अपना असाइनमेंट्स को सबमिट कैसे करेंगे और फिर उसके बाद वो अपना exam form कैसे भरेंगे। तो ये दूसरा जो कारण है असाइनमेंट सबमिशन का, ये सबसे बड़ा रीज़न है कि आपका जो जून 2023 का exam form है वो अभी तक अपडेट या रिलीज़ नहीं किया गया है। सो ये दो बड़े रीजंस थे जिसकी वजह से आपका exam form लेट हो रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। So thanks for watching the video, thank you so much.